हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यामाहा की सबसे पॉपुलर बाइक Yamaha FZ के बारे में। इंडियन मार्केट में जब एक टाइम था ना भाई साहब, जब स्पोर्ट्स सेगमेंट लोग जानते नहीं थे कि क्या होता है, तब ये FZ वर्जन 1 आती थी और इंडियन मार्केट में उसने इस टाइम पे राज किया है, राज। अब दोस्तों ये टाइम आ चुका है कि भैया इतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन हो चुका है कि हर कंपनी जो है यामाहा से कहीं ना कहीं आगे निकल रही है। क्यों? 150 सेगमेंट के कंपैरिजन में। हालांकि यामाहा के पास MT-15 है बट उसका प्राइस ज़्यादा है, बट अगर 150 डेढ़ लाख रुपए के बजट में देखें हमें उतना ज़्यादा अच्छा ऑप्शन यामाहा की तरफ से देखने को नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि यामाहा की FZ में अपडेट की ज़रूरत है। उसी अपडेट के बारे में हम बात करने वाले हैं। वर्जन 5 में आपको क्या नए अपडेट देखने को मिलेंगे, सारी चीज़ आपको मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सके। सो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के अपडेट्स के बारे में, आपको इस बाइक में क्या क्या नए अपडेट देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों इस बाइक में आपको सबसे पहला जो अपडेट मिलने वाला है वो मिलने वाला है दोस्तों इस बाइक की लाइटिंग्स में। अभी दोस्तों इसमें आपको जो फ्रंट लाइट देखने को मिलती है वो आपको फुली एलईडी लाइट देखने को मिलती है, करेक्ट। बट दोस्तों अब कंपनी यहाँ पे अपडेट लाने वाली है एंड इस बाइक में आपको दोस्तों फाइनली फुली एलईडी डीआरएल लाइट तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में दोस्तों अब इस बाइक में आपको सिंगल जो एलईडी प्रोजेक्टर लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। जी दोस्तों कंपनी इस बाइक में जो है सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर लाइट में फोकस कर रही है, जैसे MT-15 में R15 में आती है, सेम वही सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर लाइट आपको इस बाइक में मिलने वाला है। ये सबसे पहला अपडेट दोस्तों आपको इस बाइक में मिलेगा। इसका जो नेक्स्ट अपडेट होगा नंबर 2 का अपडेट, वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर में। देखिए लास्ट टाइम क्या होता है कि कंपनी ने यामाहा MT-15 वाला जो स्पीडोमीटर है वो तो भाई इस बाइक में उठा के डाल दिया था, बट इन्होंने क्या किया था दोस्तों गियर इंडिकेटर को जो है मिसिंग कर दिया था, जो कि इस बाइक का मुझे एक बड़ा माइनस पॉइंट लगता है। सो आप लोग को बता दोस्तों अब इस बार जो है कंपनी इस बाइक में जो गियर इंडिकेटर है वो भी इस बाइक में ऐड करेगी। वर्जन 5 में आपको 110% जो है गियर इंडिकेटर भी देखने को मिलने वाला है। तो ये भी जो नया अपडेट है दोस्तों आपको इस बाइक में मिलेगा, जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, ठीक, कि गियर इंडिकेटर आपको इस बाइक में स्पीडोमीटर में आपको मिलेगा। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात कर ले दोस्तों तो इस बाइक की पावर को लेकर। देखिए अगर आप किसी भी 150 सेगमेंट की बाइक की अगर आप Yamaha FZ से बात करें, मतलब कंपेयर करें, तो सबसे कम पावर हमें इसमें ही देखने को मिलती है, और जो कि भाई इस चीज़ में इस बाइक को अपडेट लाना पड़ेगा। अब दोस्तों FZ में आपको जस्ट 12.4 का PS power and 13.3 का टॉर्क आपको मिल जाता है। मैं आपको बता दूं इवन अगर दोस्तों आप पल्सर की 150 से भी अगर कंपेयर करें नॉर्मल, जो कि बड़ा स्पोर्ट्स सेगमेंट नहीं आता वो, फिर भी उसमें आपको पावर इससे ज़्यादा ही देखने को मिलती है। तो ये एक मेरे को बहुत बड़ा माइनस पॉइंट लगता है इस बाइक का, और इस बाइक में ये चीज़ अपडेट करनी पड़ेगी। तो ये भी एक अपडेट होने वाला है। मिनिमम इस बाइक में आपको 15 PS के आसपास की पावर मिल जाएगी, लगभग इस बाइक में आपको 14 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। तो ये भी एक जो अपडेट है दोस्तों इस बाइक में होने वाला है। बात कर लें इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के सस्पेंशन में। सस्पेंशन में क्या अपडेट हो सकता है? देखिए दोस्तों आजकल क्या हो रहा है कि भाई हर कंपनी जो है यूएसडी यानी कि अपसाइड डाउन सस्पेंशन को लेकर ज़्यादा फोकस कर रही है। अब आपको पता है कि लास्ट टाइम भाई इन्होंने जो है नई वाली जो है आपको पता है लास्ट टाइम इन्होंने नई वाली जो है मतलब N one sixty N S one sixty जो आई है बजाज की तरफ से, उनमें भी आपको U S D fork suspension देखने को मिला है। सो आपको मैं क्लियर कर दूं कि अब इस बाइक में भी आपको यू एस डी फोक जो सस्पेंशन है वो आपको देखने को मिलने वाला होगा, ये मतलब मिलने वाला है। ये भी एक नया अपडेट दोस्तों आपको इस बाइक में मिल जाएगा। ठीक, बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो आपको मिलने वाला है दोस्तों इस बाइक के ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन में। आपको बता दूं जब ये दोस्तों बाइक अपडेट होगी तो इसमें आपको नया जो ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन है वो भी आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। ये भी इस बाइक के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है एंड कंपनी दोस्तों ये भी जो अपडेट है इस बाइक में लाने वाली है, ये भी जल्दी आपको बहुत जल्दी आपको ये अपडेट देखने को मिल जाएगा। ठीक, कि ये भी जो नया अपडेट है दोस्तों आपको इस बाइक में मिलने वाला है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो आपको मिलेगा दोस्तों इस बाइक के ब्रेकिंग में। देखिए एक टाइम था दोस्तों जब एबीएस होता था, जो एबीएस बड़ी बड़ी गाड़ी में मिलता था। इवन आपको पता है एक टाइम था जब डोमिनार 400 आती थी, वो भी नॉन एबीएस आती थी। उस टाइम उन गाड़ियों में भी नॉन एबीएस हमें देखने को मिला है। बट दोस्तों आज का टाइम है कि हर छोटी छोटी बाइकों में भी हमें एबीएस मिलता है, बट अब उससे भी कहानी ऊपर चले गई। अब दोस्तों कंपनी जो है सिंगल चैनल एबीएस के साथ में डुअल चैनल एबीएस के मामले में आ गई। सो आप लोगों को मैं बता दूं कि यामाहा की जो एफजेड है दोस्तों एन वन सिक्सटी में डुअल चैनल एबीएस बजाज ने दे दिया है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि अब यामाहा भी जो है इस बाइक में dual channel antilock braking system दे सकती है। तो ये भी एक जो नया अपडेट है दोस्तों इस बाइक में होने वाला है, जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता भी है। नेक्स्ट अपडेट होगा दोस्तों इस बाइक में जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रखता है इस बाइक के लिए, वो रखता है दोस्तों इस बाइक की टेल लाइट में। दोस्तों इसकी जो टेल लाइट है वो भी कंपनी चेंज करने वाली है। देखिए आपको पता है Yamaha F Z version three version four की जो टेल लाइट है वो बिल्कुल ऑलमोस्ट आपको सेम देखने को मिलती है, ठीक। लेकिन दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं कि कंपनी अब इस बाइक में जो वर्जन फाइव आएगी उसमें इसकी टेल लाइट जो है चेंज करने वाली है। हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको नया जो टेल लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। हालांकि आप वो आने के बाद पता चलेगा कि टेल लाइट कैसे होने वाली, क्या होने वाली, बट I hope company जो भी इस बाइक की टेल लाइट दे वो काफ़ी बेहतर है। बात कर ले दोस्तों अब इस बाइक के Launch Date के बारे में। जहाँ तक मुझे पता है दोस्तों ये बाइक इंडियन मार्केट में पाँच से छः महीने के अंदर जो है कंपनी से लॉन्च कर सकती है अपडेट करके। और प्राइस के बारे में बात करें तो मिनिमम दोस्तों इसका जो प्राइस बढ़ने वाला है वो मान के चलिए इसका प्राइस जहाँ तक मुझे लगता है तीन से चार हज़ार रुपये के आसपास का बढ़ेगा जब ये अपडेट होगी। और वही दोस्तों अगर मैं बात कर लूँ इसके Launch Date के बारे में तो मैंने आपको बता दिया पाँच से छः महीने के अंदर तो बाइक इंडियन मार्केट में आ सकती है। सो दोस्तों इस बाइक को लेकर डिटेल मतलब कि कब ये अपडेट होने वाली, क्या क्या चेंजेस होने वाले हैं। दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी, मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।